नमस्कार दोस्तों, VLE FAMILY channel में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे pmkisan योजना के बारे में, जो इस बार एक लेटेस्ट न्यूज आया हुआ है कि अगर आप ये दो वर्क नहीं किए हैं अपने pmkisan में तो आपकी अगली किस्त रुक जाएगी, यानी कि आपकी तेरहवीं किस्त तभी आएगी जब आप 31 जनवरी 2023 से पहले यह काम अपने कर लेंगे। तो वह क्या है वर्क, वह कैसे क्या करना है, हम इस पूरी वीडियो में वो जानेंगे। तो सबसे पहले हम आ जाते हैं पोर्टल पे, pmkisan के पोर्टल पे हम आ जाते हैं। अब मैं pmkisan के बारे में थोड़ा सा आपको बता दूं कि ये pmkisan योजना, पीएम किसान सम्मान निधि योजना वह योजना है जिसके अंतर्गत हर चार महीने में दो हज़ार रुपये की किस्त मिलती है छोटे किसान भाइयों को, और ये पूरे साल में छः हज़ार रुपया, छः हज़ार वार्षिक ये आता है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि। अब इसकी तेरहवीं किस्त आने वाली है, लेकिन उससे पहले पेपर में, न्यूज़ चैनल में ये आ रहा है न्यूज़पेपर में कि मतलब ये आप दो वर्क नहीं करेंगे तो आपकी अगली किस्त रुक जाएगी। तो हम एक पेपर की कटिंग भी रखे हुए हैं, मैं आप, मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, आप वो देखिए। देखिए, डेढ़ लाख किसानों ने नहीं कराई केवाईसी, ये एक, एक ज़िले की बात है। अभी ये पूरे इंडिया में आप बहुत लोगों ने ये नहीं कराई होगी केवाईसी। तो अब अगर आप केवाईसी अभी तक नहीं कराए हैं, ई केवाईसी अभी तक नहीं कराए अपने pmkisan में, तब भी आपकी किस्त रुक जाएगी, अगली किस्त नहीं आएगी। और यहाँ पर देख रहे होंगे साफ साफ लिखा हुआ है कि इकतीस जनवरी तक अंतिम तिथि दिया गया है। उप निदेशक कृषि के अनुसार शासन ने इसके लिए अंतिम अवसर देते हुए इकतीस जनवरी की तिथि तय की है। शासन ने नरमी दिखाते हुए इकतीस जनवरी तक अंतिम मौका दिया है। अंतिम मौके कहने का अभिप्राय यह है कि इसके बाद शायद नया डेट न मिले, केवाईसी की डेट न बढ़े। ये तो पहला हो गया। अब दूसरा वर्क क्या है, तो दूसरा यहाँ देखते हुए देखते हैं, भूलेख का अंकन नहीं हुआ है। अगर आपके pmkisan में भूलेख यानी कि आपके खेत खतौनी का नंबर उसमें नहीं अंकित है, तब भी आपकी केवाईसी, अगर आपकी केवाईसी हो भी गई है और ये भूमि जो आपका खासरा खतरा खतौनी नंबर होता है, खेत का कागज होता है, वो उसमें लिंक नहीं है, तब भी आपकी किस्त रुक जाएगी। और दूसरी बात, आपका बैंक अकाउंट नंबर भी आधार से लिंक होना चाहिए। पहले अकाउंट के अकाउंट के वजह से अकाउंट नंबर पे चला जाता था, लेकिन अब आधार बेस हो गया है, ये आधार बेस चला सीबीटी से जा, जा रहा है अब, तो आधार लिंक होना चाहिए। इसकी भी डेट इकतीस जनवरी लास्ट रखी गई है। तो आपको तीन वर्क करने हैं। पहला, आपको ई के वाई सी करानी है pmkisan में। दूसरा, अगर आप चेक करेंगे अगर आपकी भूमि उसमें नहीं अंकित है तो वो भी करानी है। और तीसरा, आधार से अपना बैंक अकाउंट लिंक करना है। ती, तीसरा तो लगभग सबका है, ये दो आप चेक करना है। तो आप दो कैसे चेक करेंगे कि आपका हुआ है कि नहीं, तो आप pmkisan पोर्टल पे आ जाएंगे। pmkisan पोर्टल पे आने के बाद मैं ये हटा दूँ, pmkisan पोर्टल पे आने के बाद आप बेनिफिशरी स्टेटस पे क्लिक करेंगे। बेनिफिशरी स्टेटस पे क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर रजिस्टर मोबाइल नंबर डालेंगे और ये कैप्चा कोड डाल के गेट डाटा पे क्लिक करेंगे तो ये पूरा डाटा आ जाएगा। आप मोबाइल नंबर या रजिस्ट्रेशन नंबर जो भी आपके पास है वो करके गेट डाटा पे क्लिक करेंगे तो आ जाएगा। अब ऐसा ही डाटा आ जाएगा। वहाँ पे आपका farmer name, mobile number, state, district, village, town, ward जो भी है, होम एड्रेस, ये सब दिखाएगा। अब यहाँ पे आप देखेंगे ई के वाई सी डन, ये सर्कल में मैं लगाया हूँ ई के वाई सी डन यस। तो यहाँ पे यस होना चाहिए। अगर यस लिखा है तो आपकी के वाई सी, ई के वाई सी हुई है। अब दूसरा कहाँ चेक करेंगे, तो दूसरा ये रहा लैंड सीडिंग यस। अगर यहाँ पे लैंड सीडिंग यस दिखा रहा है तब आपका ओके है, आपकी अगली किस्त आएगी। अगर इसमें से एक भी नो लिखा हुआ है तो आपकी अगली किस्त नहीं आएगी। या आप 31 जनवरी 2023 से पहले आप यह काम अपने pmkisan में कर लें। आप ये काम खुद से भी कर सकते हैं या किसी जन सेवा केंद्र की मदद ले सकते हैं, कॉमन सर्विस सेंटर की मदद ले सकते हैं और आप वहाँ पे जाके आप ये अपना ई के वाई सी करा सकते हैं। और रही बात लैंड सीडिंग की बात, तो ये आप अपने ब्लॉक में या कृषि विभाग में जाके, कृषि भवन पे जाके आप वहाँ से ये वर्क करा सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने नज़दीकी अपने लोगों को शेयर करें ताकि सबके, सबको ये मालूम पड़ सके, सबको ये नॉलेज हो जाए, नहीं तो अगली किस्त उनकी न रुके। आप उनकी मदद करें। धन्यवाद।